फर्जी खबरें न सिर्फ शासन प्रशासन के समक्ष चुनौती पेश करता है, बल्कि राष्ट्रीय सुरक्षा और हिंसा के साथ सामाजिक सौहार्द को भी धूमिल करता है। भारत सरकार ने इस पर लगाम लगाने के लिए फैक्ट चेक यूनिट का गठन किया है, ताकि सरकार सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पर संबंधित हितधारकों की निगरानी कर सके। नमस्कार, मेरा नाम है मनीष भारती और आप देख रहे हैं sanskriti IAS यूट्यूब चैनल। दोस्तों, आज हम सूचना एवं प्रसारण मंत्रालय द्वारा फर्जी खबर पर लगाम लगाने के लिए गठित की जाने वाली फैक्ट चेक यूनिट के विभिन्न पहलुओं पर बात करेंगे। साथ ही वर्तमान में विद्यमान उन कानूनों को भी समझेंगे जिससे फर्जी खबरों पर लगाम लगाने का प्रयास संभव हो पा रहा है। जैसा कि आप आज का टॉपिक भी हमारा देख रहे होंगे, फर्जी खबरों पर लगेगी लगाम, फैक्ट चेक यूनिट का हुआ गठन। तो इसके माध्यम से अब हम चलते हैं कि यह खबर जो है सुर्खियों में क्यों है और अखबार के पन्नों को आप नजर देंगे तो क्या-क्या बताया गया है। देखिए, government appointed fact check body, what it will do concerns around it, यानी कि गवर्नमेंट ने जो फैक्ट चेक यूनिट की बात की है वह कैसे काम करेगी, उसका कामकाज का प्रणाली क्या होगा और साथ ही इससे उपजे हुए क्या मुद्दे हो सकते हैं, इसकी बात की गई है। देखिए यहाँ पर जो है the ministry of electronics and IT notified amendments to the information technology rules. देखिए यहाँ पर देखिए इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021, इसी में संशोधन की बात की गई है, which allows the ministry to appoint a fact check body. और जब इस कानून में संशोधन हो जाएगा, इस अधिनियम में, तो मंत्रालय को यह अनुमति मिल जाएगी कि वह फैक्ट चेक बॉडी इस कानून के माध्यम से संशोधित करके बना सके। Which will take a call on whether online notification related to the central government is accurate. तो इसकी बात की गई है। दूसरे जगह अगर आप देखें, fact check unit government to pick members, यानी कि गवर्नमेंट कुछ जो है सदस्य इसके लिए, यानी कि फैक्ट चेक बॉडी जो होगी गवर्नमेंट उसके लिए कुछ नामित सदस्य देगी। Nodal officers to from ministries, यानी कि और कई मंत्रालय से कुछ नोडल ऑफिसर्स भी इस टीम में होंगे जो इसकी देखरेख करेंगे। तो यह तो हो गई खबर। अब इससे संबंधित कुछ महत्वपूर्ण बिंदु पर नजर डालते हैं और देखिए, सबसे पहले जो हमने बात की थी कि IT नियमों में हालिया संशोधन क्या सब संभव है, उस पर बात करिए। देखिए, भारत सरकार द्वारा सूचना प्रौद्योगिकी मध्यस्थ दिशा निर्देश और डिजिटल मीडिया आचार संहिता नियम 2021, ये अधिनियम का नाम है, तो इसको आपको ध्यान में रखना है। यदि मान लीजिए आप इतना लंबा याद ना रख सकें या दिक्कत हो तो आप सूचना प्रौद्योगिकी नियम 2021 भी याद रखें। जैसा कि देखिए यहाँ पर भी लिखा गया है इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी रूल्स 2021।
तो इससे भी आप ध्यान में रख सकते हैं। वैसे अगर प्रीलिम्स एग्जामिनेशन में यह अधिनियम दिया रहेगा तो संभव है ब्रैकेट में यह पूरा नाम ही इसका दिया रहेगा। में संशोधन करके एक फैक्ट चेक यूनिट बनाने की बात की जा रही है। अब इसके बारे में कुछ और बातें हैं, उसे समझिए। राष्ट्रीय सुरक्षा चिंताओं को ध्यान में रखना, जब आ, ये फैक्ट चेक बॉडी की निर्माण की जा रही है इस हालिया कानून में, अधिनियम में संशोधन करके, तो यह बात एक है कि जब फर्जी खबरें फैलती है या इस तरह की खबरें फैलाई जाती है जिसका कोई आधार नहीं होता है, तो राष्ट्रीय सुरक्षा के समक्ष एक चुनौती पेश हो जाता है। इस स्थिति में इससे निपटना आसान हो जाएगा। तकनीकी विनियमन के लिए एक कानूनी ढांचा प्रदान करना भी इसका एक उद्देश्य है। आप ऐसा कह सकते हैं कि देखिए, एक पूरी तरह से एक रूल्स होना चाहिए जिसके माध्यम से जो टेक्नोलॉजी का रेगुलेशन है वह किस प्रकार से किया जा सके, सरकार के पास एक गाइडलाइंस हो। इस संशोधन का उद्देश्य क्या है कि नकली समाचारों की पहचान करना और उसे फैलने से तत्क्षण रोकना, ताकि सामाजिक सौहार्द बना रह सके। वर्तमान में फैक्ट चेक का कार्य कौन संस्था कर रही है? पीआईबी के द्वारा किया जा रहा है। दो तीन दो यहाँ पर आप देखिए कि खबर है, जैसा कि आप देखें देख रहे हैं, pib fact check का ट्विटर का ऑफिशियल अकाउंट यहाँ आप देख रहे होंगे। अब इसमें देखिए, यहाँ पर एक खबर दिया गया है कि यह दावा किया गया है कि बिटिया के खाते में सरकार दे रही है दो लाख अंठावन हजार की राशि, और बताया गया है कि कैसे करे आवेदन, सभी बेटियों को मिलेगी नई योजना 2023-24। तो इस तरह की बातें करके ट्विटर पर चला गया है। लेकिन यहाँ पर पीआईबी जो फैक्ट चेक करने वाली संस्था है सरकार के तरफ से यह काम करती है, उसने अपने ट्विटर अकाउंट के माध्यम से यह बताया है। आ, सर्च ब्लॉग नामक यूट्यूब का जो चैनल है, उस चैनल में जो दावा किया गया था उससे वह इस वीडियो को फर्जी बताई है और कह दे कह रही है कि यह एक धोखाधड़ी का प्रयास है। वैसे ही यहाँ पर देखेंगे staff selection commission of India का एक ट्विटर अकाउंट बना हुआ है, उसके माध्यम से कुछ बातें कही जा रही है। तो पीआईबी ने यहाँ भी फैक्ट चेक करके लोगों तक यह संदेश पहुँचाया है कि यह जो इसका अकाउंट है यह दरअसल क्या है, फर्जी है, ऑफिशियल अकाउंट नहीं है। तो इस तरह की जिम्मेदारी हो जाती है, क्योंकि मान लीजिए यह जो फर्जी अकाउंट है इसके माध्यम से एसएससी के बारे में कुछ नए नोटिफिकेशन बना के डाल दिया जाए। अब जो अभ्यर्थी हैं एसएससी के प्रिपरेशन करने वाले, उन्हें लगेगा कि सरकार की तरफ से यह नोटिफिकेशन जारी हुआ है और मान लीजिए यहाँ लिंक भी दे दिया जाए कि आप ऑनलाइन पेमेंट करके फॉर्म भरना स्टार्ट कर सकते हैं, तो बहुत सारे लोगों के साथ एक तरह से वित्तीय धोखाधड़ी का उन लोगों को शिकार होना पड़ सकता है। इस तरह की बहुत सारी बातें हो सकती है। उसे रोकने के लिए एक कारगर फैक्ट चेक बॉडी होना बहुत आवश्यक है और इसके लिए बहुत ज़रूरी था कि जो अभी अधिनियम है 2021 का, उसमें जो जरूरी संशोधन हो उसे किया जाए।
फैक्ट चेक यूनिट क्या क्या करेगी और उसमें किस तरह से उस, उसका एक स्ट्रक्चर होगा उसे समझिए। अभी बताया गया सरकार के तरफ से एक संभावना है, दरअसल देखिए इसमें कुछ भी हो सकता है, आठ दस दिन में आ, इसमें कुछ एक जो पुख्ता जानकारी है निकल के आ जाएगी। अभी जो संभावना है उसमें है क्या कि चार सदस्य इसमें हो सकते हैं, आईटी मंत्रालय का एक प्रतिनिधि होगा, क्योंकि आईटी मंत्रालय से जुड़ा हुआ यह मसला है, तो एक प्रतिनिधि जो है वह आईटी मंत्रालय का होगा। सांख्यिकी और कार्यक्रम कार्यान्वयन मंत्रालय का एक प्रतिनिधि जरूर यहाँ होगा, चूंकि डेटा एनालिसिस का काम इनके जरिए होगा और चूंकि मीडिया से संबंधित काम है तो मीडिया के एक्सपर्ट जो है वह जरूर होंगे। और उसके बाद अंततः यह सभी पहलू जो है कानूनी मुद्दा बन जाता है, कानूनी पहलू बन जाता है, तो कानूनी के जो सलाहकार हैं, जो कानून के जानकार हैं, विशेषज्ञ हैं, उनका भी इस समिति में होना आवश्यक हो जाता है। तो इस तरह से चार लोगों के द्वारा एक गठित कमेटी होगी जिसके भी संभावना है और वह यह काम करेगी। चलिए अब इसका कार्य क्या-क्या हो सकता है, जो ये कमेटी गठित हो जाएगी, यानी कि फैक्ट चेक यूनिट जो गठित हो जाएगी वह क्या-क्या कार्य करेगी, जरा उस पर एक नज़र डालिए। सोशल मीडिया कंपनीज के लिए यह गाइडलाइंस जारी करेगी, दिशा निर्देश जारी करेगी। यहाँ पर जरा समझिए कि सोशल मीडिया कंपनी की बात की जा रही है तो कौन सी कंपनी होगी, जैसे कि आप एफबी जानते हैं यानी कि फेसबुक, जिसे आप मेटा के नाम से जाना है जाना जा रहा है, आप ट्विटर को जानते हैं, आप यूट्यूब को जानते हैं, आप इंस्टाग्राम पे होंगे ही, तो इस तरह की व्हाट्सएप को लेकर के बातें की जा रही है। तो इस तरह से जो सोशल मीडिया के अकाउंट्स हैं या जो उसके जो प्लेटफॉर्म्स हैं उस पर को लेकर के कुछ दिशा निर्देश जारी किए जाएंगे। अब जरा सेफ हार्बर की बात करते हैं। देखिए यह जो सोशल मीडिया का प्लेटफॉर्म होता है इन्हें एक तरह से सेफ हार्बर का एक तरह से एक तगमा मिलता है, यानी कि इसके माध्यम से जो थर्ड पार्टी जो कंटेंट जारी करती है इन प्लेटफॉर्म से, तो यह सेफ हो जाते हैं। जैसे कि इसे एक एग्जाम्पल से समझिए कि मान लीजिए फेसबुक प्लेटफॉर्म है, यहाँ पर मैं या आप जो लिखते हैं वो थर्ड पार्टी होते हैं, तो हमने या आपने जो भी फेसबुक अकाउंट पे लिखा है उसके लिए फेसबुक के जो सीईओ हैं वह जिम्मेदार नहीं होते हैं। लेकिन इसका भी कुछ रूल रेगुलेशन है, एक लिमिट तक यह है, अगर उस पर ये कार्रवाई नहीं करते हैं या थर्ड पार्टी के कंटेंट को नहीं हटाते हैं तब जा कर के इस कंपनी पर कार्रवाई किया जाएगा। इनका जो एक लीगल इम्यूनिटी है जो उसको अभी एंजॉय कर रहे हैं उसको फिर समाप्त की जा सकती है भारत सरकार के द्वारा। यहाँ पर इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है उसको लेकर के भी कुछ बातें की गई है और उससे संबंधित है कि फर्जी खबर से संबंधित सामग्री को होस्ट ना करने के लिए उचित प्रयास इन्हें करना होगा। यदि वो उचित प्रयास नहीं करते हैं, गलत खबर को रोकते नहीं हैं, उसे होस्ट करते रहते हैं और फैक्ट चेक यूनिट उन्हें बता देती है कि यह खबर जो है फर्जी है, भ्रामक है, नकली है, बावजूद भी वह उस पर कार्रवाई नहीं करते हैं, तो फिर इन पर जो है इंटरनेट सर्विस प्रोवाइडर जो है जैसे कि एयरटेल है, जियो है, वोडाफोन आइडिया है, उस पर फिर कार्रवाई की जाएगी। तो इस संशोधन से उत्पन्न कुछ चिंताएं भी जाहिर सी बात है उत्पन्न होगा। कुछ सिविल सोसाइटीज होंगी, कुछ मीडिया ग्रुप्स होंगे जिन्हें इस यूनिट को लेकर के कुछ चिंताएं हो सकती है। क्या-क्या चिंताएं हो सकती है समझिए।
The Indian newspaper society ने हाल ही में अधिसूचित नियमों पर चिंता जाहिर की है और इनका कहना है कि सरकार ने जो हालिया संशोधन करने की बात की है, फैक्ट चेक यूनिट बनाने की बात की है, सरकार को चाहिए था कि यहाँ पर आईएनएस के साथ परामर्श करे। आईएनएस जो है एक अम्ब्रेला बॉडी है जो देश भर के समाचार पत्र और पत्रिकाओं के लिए एक प्रतिनिधित्व का काम करती है, यानी कि एक तरह की ऐसी संस्था है, एक तरह का ऐसा मंच है जहां पर जितने भी जर्नलिस्ट होते हैं, जितने भी मीडिया हाउस होते हैं, वह इससे जुड़े होते हैं और इनके जो जर्नलिस्ट होते हैं, मीडिया हाउस होते हैं, इनके प्रतिनिधि के रूप में इनकी आवाज़ जो है यह the Indian newspaper society सरकार के समक्ष उठाते रहती है। इसीलिए आईएनएस का कहना है कि सरकार जब इतनी बड़ी परिवर्तन करने वाली है, फैक्ट चेक यूनिट बनाने वाली है, तो सरकार को चाहिए था कि आईएनएस से संपर्क करे, परामर्श करे। सिविल सोसाइटी ग्रुप जो हैं इनका भी कुछ कहना है और ये कह रहे हैं कि ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर जो बोलने की आज़ादी है, अभिव्यक्ति की आज़ादी है, सरकार उस पर अंकुश लगाने का प्रयास कर रही है। Digital rights group Internet Freedom Foundation, यह जो सिविल सोसाइटी है, इनका कहना है कि जो आर्टिकल 19 के तहत आप और हम जानते हैं कि अनुच्छेद 19 में जो हमारे संविधान का भाग 3 है, मूल अधिकार, उसके तहत हमें अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता दी गई है। तो इस फाउंडेशन के तहत कहा जा रहा है कि वाक एवं अभिव्यक्ति के जो मौलिक अधिकार हैं उस पर प्रतिबंध लगाने का प्रयास सरकार इसके माध्यम से कर रही है। एडिटर ग्रुप ऑफ इंडिया ने कहा है सरकार इसके द्वारा सेंसरशिप मीडिया पर लगाना चाहती है, यानी कि सरकार यह चाहती है कि वह तय करे कि मीडिया हाउसेज या जर्नलिस्ट क्या खबर चलाएं, क्या खबर लिखें, छापें, और सरकार इसके माध्यम से अपना हित साधना चाह रही है। नकली समाचार और सामग्री पर प्रभाव क्या पड़ेगा, जरा इसे देखिए। जनता के भरोसे को कम करना, यदि जो नकल नकली समाचार निकलता है या फिर भ्रामक जानकारियां दी जाती है तो इससे क्या होता है, जनता भ्रमित होती है और जनता को खबरों पर या सरकार पर कई बार भरोसा कम हो जाता है। सामाजिक सामंजस्य में गिरावट आती है और प्रभावी संचार की जो एक व्यवस्था रहती है कहीं ना कहीं वह टूटता है, उसका ताना बाना, उसमें कमी आती है। हिंसा और नफरत का माहौल भी फैलता है जब कहीं मान लीजिए फर्जी घोषित रूप से कर दिया जाए कि यहाँ दंगा हो रहा है, व्हाट्सएप पे मैसेज फॉरवर्ड किए जाए, ट्विटर पे ये चलाया जाए एक प्रोपेगेंडा के तौर पर, तो कई जो दो अलग-अलग समुदाय हैं, हमने प्रैक्टिकली रूप में देखा है हालिया कुछ वर्षों में कि इस तरह की घटनाएं जो हैं सांप्रदायिक दंगा की सामने उभर के, के आई है। 2013 का यदि आपको मुजफ्फरनगर दंगा ध्यान में होगा तो 2013 का मुजफ्फरनगर दंगा पूरी तरह से फर्जी खबर पर ही आधारित था। भ्रामक जनमत एक हो सकता है, यानी कि समाज के, जनता के किसी एक विशेष वर्ग में उस फर्जी खबर को लेकर के आस्था हो सकती है और इसके बाद वो शासन प्रशासन के समक्ष नई तरह की चुनौतियाँ पेश कर सकते हैं। इसका परिणाम जो है समुदायों और समाज को अस्थिर भी कर सकता है, यानी कि सामाजिक सौहार्द की जो स्थिति है उसमें गिरावट आ सकती है। घबराहट और चिंता का प्रसार करता है, जैसे कि कोविड नाइन्टीन के समय हमने देखा। देखिए, कई बार क्या होता है कि मीडिया बहुत अच्छा काम कर रही होती है, लेकिन जब फर्जी खबर चल जाता है या भ्रामक जानकारी फैल जाती है तो एक उद्देश्य जो होता है, सूचना का उद्देश्य क्या है कि लोगों को जागरूक करना, मीडिया कहीं ना कहीं उस उद्देश्य से विमुख हो जाती है। यदि आपको याद हो कोविड नाइन्टीन का दौर, उस वक्त जब नया नया टीकाकरण किया जा रहा था, कोविड नाइन्टीन के वैक्सीन तैयार किए जा रहे थे, तो एक खबर फैल रहा था। ट्विटर पे भी आपने देखा होगा, फेसबुक पे और व्हाट्सएप पे खास करके देखा गया कि ये खबर फैलाई जा रही है कि जो वैक्सीन है, यदि कोई व्यक्ति उस वैक्सीन का डोज लेता है तो महिलाओं में बांझपन आ सकता है या पुरुषों में नपुंसकता का शिकार वो पुरुष हो सकते हैं। इस तरह की खबर फैली तो बहुत सारे लोग जो थे कोविड का डोज नहीं ले रहे थे। खास करके ग्रामीण इलाकों में वहाँ के जो डॉक्टर थे या पुलिसकर्मी उस समय जो तैनात थे, उन्हें काफ़ी मशक्कत करना पड़ा लोगों को यह समझाने के लिए। क्योंकि फर्जी खबर जो फैलता है उसका जो इस तरह से कंटेंट होता है कि लोगों के दिलो दिमाग में वो जल्दी घर कर जाता है, लोग उस पर जल्दी यकीन करते हैं। तो इन सब चीज़ों को लेकर के एक समस्या उत्पन्न हो सकती है। चरमपंथी विचारधाराओं को प्रचार हो सकता है। दुनिया भर में जो आतंकवादी संगठन है वो जो है कम उम्र के लड़कों के को भ्रामक समाचारों के द्वारा, भ्रामक जानकारियों के द्वारा ब्रेन वॉश करते हैं और आतंकवादी जैसे संगठनों में शामिल करते हैं। I S I S जैसे संगठन जो है यह इसका एक अच्छा उदाहरण है। अब देखिए, अभी हाल फिलहाल में जो विद्यमान कानून हैं जो फर्जी खबरों को रोकने के लिए काम कर रही है, वह कौन-कौन से कानून हैं उस पर हम थोड़ा सा बात करेंगे। आपको इन कानून को थोड़ा सा डिटेल से पढ़ के जाना है प्रीलिम्स एग्जामिनेशन से पहले। हालाँकि मैं फिर भी कुछ कानून की बात कर देता हूँ। भारतीय दंड संहिता, जैसा कि इंडियन पिनल कोड की बात हम जानते हैं, उसके तहत कहा गया है इसकी कई धाराओं का उपयोग फर्जी समाचार और गलत सूचना फैलाने वाले व्यक्तियों पर मुकदमा चलाने के लिए किया जाता है। अभी जो आप जान रहे होंगे कि यूट्यूबर है मनीष कश्यप, तो उस पर भी इसी अधिनियम के तहत मुकदमा दायर किया जा किया गया है और उन्हें अरेस्ट भी किया गया है। तो इसको समझ लीजिए कि धारा एक सौ तिरपन इसके तहत कहा है कि दंगा भड़काने के इरादे से अगर उकसाया गया है तो, धारा 505 कहता है कि सार्वजनिक शरारत करने वाले बयान अगर दिए हैं तो, और धारा 500 यदि मानहानि की बात है तो इसके तहत आप पर कार्रवाई की जाएगी। केवल टेलीविजन नेटवर्क विनियमन अधिनियम उन्नीस भी है, उसके तहत क्या है, फर्जी समाचार या गलत सूचना प्रसारित करने वाले टीवी चैनलों के खिलाफ सरकार कार्रवाई करेगी। प्रेस परिषद अधिनियम 1978 और इलेक्ट्रॉनिक अपराध निवारण अधिनियम 2015, इसके तहत भी यह कहा गया है कि कोई व्यक्ति यदि भ्रामक खबर फैलाता है, कोई संगठन यदि गलत जानकारी देकर के लोगों को भरमाने की कोशिश करता है, तो सरकार उस पर उचित कार्रवाई करेगी। अब यहाँ पर एक प्रश्न है जो कि इसी से संबंधित है। प्रश्न जो है प्रीलिम्स का है और इसके आधार पर आप प्रीलिम्स का तैयारी भी कर पाएंगे, यानी कि अप्रोच डेवलप कर पाएंगे और करंट अफेयर्स का यह पोर्शन भी आपका तैयार होगा। प्रश्न देखिए, निम्नलिखित कथनों पर विचार कीजिए। यहाँ पर जैसा कि मैं कहते रहा हूँ कि पुछल्ले शब्दों को फिर से देख लिया कीजिए। यहाँ पर कहा जा रहा है कि कौन से कथन असत्य हैं, तो अब जो हम इस कथन को पढ़ें तो इसको ध्यान में रखें कि हमें असत्य कथन को चुनना है, यानी कि जो गलत होगा वही इस प्रश्न का सही जवाब होगा। देखिए, वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता का अधिकार संविधान के अनुच्छेद 21 के द्वारा प्रदान किया गया है। जो मतलब कीवर्ड है, मैं वहां आपको हिंट देते चलता हूं ताकि आपको प्रश्न का समाधान करने में आसानी हो। संविधान द्वारा प्रदत्त वाक्य एवं अभिव्यक्ति की स्वतंत्रता पर कुछ तार्किक प्रतिबंध भी लगाए गए हैं, यानी कि रीजनेबल रेस्ट्रिक्शन की बात की गई है। युक्ति युक्त प्रतिबंध आप फंडामेंटल राइट्स पढ़ते हुए पढ़े होंगे तो उसकी बात की गई है। अब देखना आपको क्या है कि इस दो कथन में कौन सा कथन गलत है, कौन सा कथन सही है। जो भी कथन गलत होगा यानी कि असत्य होगा वही इसका सही आंसर होगा। तो उसके लिए चार विकल्प दिया गया है, आपको यह ढूंढ के निकालना है कि कौन सा विकल्प जो है इसका सही जवाब है, और जो भी सही जवाब हो उसे आप कमेंट बॉक्स में जरूर देखिए। मैं उम्मीद करता हूं कि आज जितनी भी हमने चर्चा की है वह आपके पठन पाठन को समृद्ध बनाने में सहायक सिद्ध होगी। जल्दी ही हम किसी दूसरे टॉपिक के साथ आपसे मिलेंगे। अपना ख्याल रखिए। Thank you.